तो प्रश्न क्रमांक संख्या एक क्या कहती है? इनमें से कौन सी अपरदन क्रिया, इनमें से कौन सी अपरदन क्रिया द्वारा निर्मित स्थलाकृति नहीं है? बताइए कौन सी नहीं है इनमें से अपरदन क्रिया द्वारा निर्मित स्थलाकृति? वी आकार की घाटी, आई आकार की घाटी, यू आकार की घाटी या जलोढ़ पंख? V shaped valley, I shaped valley, U shaped valley और जलोढ़ शंकु। जलोढ़ पंख नहीं, जलोढ़ शंकु। अगर यहाँ जलोढ़ पंख भी होता तो उसका उत्तर भी वही होता जो जलोढ़ शंकु का। तो यहाँ पर जो आंसर हो जाएगा, अपरदन की प्रक्रिया द्वारा जो निर्मित स्थलाकृति, पहले जो देखते हैं जो है, तो वी आकार की घाटी है, अपरदन की प्रक्रिया द्वारा निर्मित होती है और ये नदियों के जल द्वारा, नदियों के जल से जो अपरदन होता है उसके द्वारा निर्मित होती है वी आकार की घाटी। और आई आकार की घाटी भी नदियों के जल से, नदियों के जल से अपरदित जो आकृति है वो आई आकार की घाटी है, वी भी और आई भी। जो यू आकार की घाटी है वो भी अपरदन की प्रक्रिया से बनी है, लेकिन वो हिमानी या ग्लेशियर द्वारा जो अपरदन होता है उसके द्वारा निर्मित आकृति है। यहाँ पर जो जलोढ़ पंख है वो निक्षेपण द्वारा निर्मित है, अपरदन के द्वारा नहीं। तो ये तीनों जो आकृतियाँ हैं वो अपरदन के द्वारा निर्मित हैं। ऊपर की तीनों जो आकृतियाँ हैं वो अपरदन के द्वारा निर्मित हैं। ये जो जलोढ़ शंकु है ना, ये निक्षेपण के द्वारा निर्मित है। किसके द्वारा? निक्षेपण के द्वारा निर्मित है। अगर पूछा जाए कि किससे बनी है ये जलोढ़ शंकु, ये बना है नदियों के जल से, नदी से या फिर बहते हुए जल से जलोढ़ शंकु स्थलाकृति का निर्माण होता है। और साथ ही साथ होता है जलोढ़ पंख का भी, बाढ़ के मैदान का और डेल्टा का भी, सब नदियों द्वारा। तो देखिए वी आकार की घाटी जो है वो नदियों द्वारा बनी है, नदियों द्वारा अपरदन से। आई आकार की घाटी जो है वो भी नदियों द्वारा अपरदन से बनी है। और जो यू आकार की घाटी है वो हिमनद या हिमानी या जिसको बोलते हैं ग्लेशियर, उसके द्वारा अपरदन से बनी है। जो जलोढ़ शंकु है वो अपरदन से ना बनकर निक्षेपण द्वारा निर्मित स्थलाकृति है। और ये निक्षेपण किसके द्वारा होता है? नदियों के द्वारा। क्वेश्चन नंबर टू है, न्यासा झील स्थित है। न्यासा झील स्थित है, कहाँ पर स्थित है न्यासा झील? मलावी, मोजाम्बिक और तंजानिया। कहाँ पर स्थित है? इन तीनों के बॉर्डर पर स्थित है, मलावी, मोजाम्बिक और तंजानिया। कहाँ पर है ये? अफ्रीका में। कहाँ पर है ये? अफ्रीका में। यहाँ आपको दिख रहा होगा कनाडा एवं संयुक्त राज्य अमेरिका, इन दोनों के बॉर्डर पर झील स्थित है। कौन सी है वो? सुपीरियर झील। कौन सी है? सुपीरियर झील। और एक आध और नाम बताएं तो ह्यूरन झील, सुपीरियर झील, ह्यूरन झील। यहाँ तंजानिया, युगांडा, केन्या, यहाँ पर भी कोई झील इंपॉर्टेंट है। कौन सी है? विक्टोरिया। कौन सी है? विक्टोरिया। कजाकिस्तान एवं उज्बेकिस्तान के बॉर्डर पर भी एक झील स्थित है, एरल सागर, एरल सी जिसको बोलते हैं, एरल सी अपने कुल क्षेत्रफल का केवल 10% बचा है। यूपीएससी सिविल सेवा में प्रश्न पूछा जा चुका है एरल सागर के ऊपर, कहाँ स्थित है? कजाकिस्तान एवं उज्बेकिस्तान। क्वेश्चन नंबर थ्री है, एंजल जलप्रपात के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह विश्व का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, यह 979 मीटर ऊंचा है। नौ सौ नवासी, नौ सौ उनासी है क्या?
और यह वेनेजुएला में कैरोनी नदी पर स्थित है। बताइए, सारे के सारे कथन जो हैं करेक्ट हैं। किसके बारे में? एंजल जलप्रपात के संदर्भ में। ये सभी वेनेजुएला में स्थित है। वेनेजुएला कहाँ पर है? साउथ अमेरिका में। और नदी कौन सी है? कैरोनी नदी। कितना ऊंचा है? 979। और विश्व का ये सबसे ऊंचा जलप्रपात है। नाम क्या है इसका? एंजल जलप्रपात, या इसको बोलते हैं वाटरफॉल। क्वेश्चन नंबर फोर है, विश्व के प्रमुख ज्वालामुखी एवं उनकी अवस्थिति के संदर्भ में कौन सा सुमेलित नहीं है? फ्यूजियामा एक ज्वालामुखी पर्वत है, या जिसको बोलते हैं ज्वालामुखी, लास्ट वीडियो में भी था ये। तो माउंट फ्यूजियामा क्या है, कहाँ पर है ये? जापान में, करेक्ट है पहला तो। किलिमंजारो तंजानिया करेक्ट है। कोटोपैक्सी इक्वाडोर करेक्ट है। स्ट्राम्बोली एक सक्रिय ज्वालामुखी है, संयुक्त राज्य अमेरिका में नहीं है ये। स्ट्राम्बोली कहाँ पर है? लिपारी में, मतलब इटली में। स्ट्राम्बोली कहाँ पर है? स्ट्राम्बोली है इटली में। क्वेश्चन नंबर फाइव है, विश्व की सबसे ऊंची नौगम्य झील कौन सी है? इंपॉर्टेंट है ये। विश्व की सबसे ऊंची नौगम्य झील कौन सी है? ये है लेक टिटिकाका। कौन सी है? लेक टिटिकाका। एक झील और है नीचे, लेक मिशिगन, ये कहाँ पर है? यूएसए में। लेक मिशिगन कहाँ पर है? संयुक्त राज्य अमेरिका में है। लेक विक्टोरिया भी बताया था। युगांडा, केन्या, युगांडा, केन्या और तंजानिया के बॉर्डर पर है। और लेक सुपीरियर कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका। लेक सुपीरियर है कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका के बॉर्डर पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, इनमें से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? विश्व की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील सुपीरियर झील, करेक्ट है। विश्व की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कैस्पियन सागर, करेक्ट है। सर्वाधिक लवणता वाली झील वान झील, कहाँ पर है वान झील? कहाँ पर है वान झील? तुर्की में। और विश्व की सबसे ऊंची झील नैनीताल झील, देखिए गलत है ये। विश्व की जो सबसे ऊंची झील है ना, विश्व की जो सबसे ऊंची झील है वो तिब्बत के पठार में स्थित है और उसका नाम क्या है? टिसो सिकरू। क्या नाम है उसका? टिसो सिकरू, टिसो सिकरू झील, टिसो सिकरू झील। नैनीताल झील कहाँ पर है? उत्तराखंड, भारत। क्वेश्चन नंबर सात है, विश्व में सर्वाधिक भूकंप निम्न में से किस पेटी में उत्पन्न होते हैं? ये इंपॉर्टेंट है प्रश्न। सबसे ज़्यादा उत्पन्न होते हैं प्रशांत महासागरीय पेटी में, प्रशांत महासागरीय पेटी में, और उसमें भी परी प्रशांत महासागरीय पेटी में। कितने प्रतिशत? तिरसठ प्रतिशत। विश्व के तिरसठ प्रतिशत भूकंप यहीं आते हैं। और विश्व में अगर सर्वाधिक भूकंप आने वाला देश कौन सा है जिसमें सर्वाधिक भूकंप आते हैं, तो वो है जापान, याद रखना। कौन सा है वो? जापान। क्वेश्चन नंबर एट है, यह है प्रश्न मल्टी डायमेंशनल। भूकंप के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और बताना है कि उपरोक्त कथनों में से कौन से कथन सही हैं। एलिमिनेशन मेथड अपनाइएगा और जल्दी से इसको सॉल्व करिएगा। पृथ्वी के आंतरिक भागों में कई प्रकार की भू आकृतिक प्रक्रियाओं के परिणाम स्वरूप धरातल में उत्पन्न कंपन को भूकंप कहते हैं। ये तो डेफिनेशन ही चेप दी पूरी, करेक्ट है बिल्कुल एकदम। पृथ्वी की सतह के जिस स्थान पर भूकंप की उत्पत्ति होती है उसे केंद्र मतलब फोकस कहा जाता है, ध्यान देना। और केंद्र के ठीक ऊपर, केंद्र के ठीक ऊपर पृथ्वी की सतह पर स्थित स्थान को अधिकेंद्र एपिसेंटर कहा जाता है। तो दो अलग अलग बातें हैं, केंद्र अलग है, एपिसेंटर अलग है।
ध्यान दीजिएगा, तो करेक्ट है दूसरा भी। पृथ्वी भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर मापी जाती है, ये भी करेक्ट है, रिक्टर स्केल पर मापी जाती है। तो तीन तो करेक्ट हो गए यहाँ पर, तीन तो करेक्ट हो गए, सब में तीन तीन है। विश्व में सर्वाधिक भूकंप इंडोनेशिया में आते हैं, गलत है ये। विश्व में जो सबसे ज़्यादा भूकंप है वो जापान में आते हैं। अगर पेटी पूछी जाए तो प्रशांत महासागरीय पेटी, तो इंडोनेशिया नहीं है, तो फोर को एलिमिनेट करिए। अगर नीचे से हम करते तो जल्दी से सॉल्व हो जाता है ये, तो इसका आंसर हो जाएगा एक दो और तीन। क्वेश्चन नंबर नाइन है, झीलों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीव्र गति से पढ़ता हूँ ताकि वीडियो बढ़ाना हो जाए और बताना है कि कौन सा इसमें सही है। पृथ्वी के धरातल के मध्य स्थित जलीय भाग को झील कहते हैं। झील जो होती है बड़े खड्डों के समान होती है जिनमें जल भरा होता है, तो करेक्ट है। झील का निर्माण कैसे होता है? नदियों द्वारा भी हो सकता है और प्राकृतिक झील भी होती हैं, आर्टिफिशियल लेक भी बनाई जा रही हैं और उल्कापिंडों के गिरने से भी होता है। विश्व की सबसे गहरी झील बैकाल झील है, करेक्ट है। बैकाल झील कहाँ पर है? कजाकिस्तान। देखिए गलत है, कजाकिस्तान में नहीं है ये, साइबेरिया रूस में है। बैकाल झील जो है वो रूस में है, रशिया में। तो थर्ड को एलिमिनेट करिए, नहीं हो सकता थर्ड जिस इसमें तीन है। इसका आंसर जो आसानी से मिल गया वन टू फोर। तिब्बत के पठार में स्थित टिसो सिकरू विश्व की सबसे ऊंची झील अभी बताया था, देखिए। तो तिब्बत के पठार में स्थित टिसो शिकरू, टिसो शिकरू विश्व की सबसे ऊंची झील है। बैकाल झील कजाकिस्तान में ना होकर रूस में है। विश्व की सबसे गहरी झील बैकाल है और पृथ्वी के धरातल के मध्य स्थित जलीय भाग को झील कहते हैं। ये बड़े खड्डों के समान होती है जिसमें जल भरा होता है। इसका आंसर हो जाएगा वन टू फोर। दसवां प्रश्न है, विश्व की झीलों मतलब लेक्स के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। विश्व की सर्वाधिक लवणीय झील वान है। वान कहाँ पर है ये? तुर्की में। वान झील तुर्की में स्थित है, तो करेक्ट हो गए दोनों के दोनों स्टेटमेंट। विश्व की दूसरी सर्वाधिक लवणता वाली झील मृत सागर है, ये भी करेक्ट है। तो उपरोक्त में से जो इसका आंसर हो जाएगा वन टू थ्री, सभी के सभी सही हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, इनमें से कौन सी सागरीय जल के द्वारा निर्मित स्थलाकृतियाँ नहीं है? देखिए स्थलाकृतियाँ किस किस के द्वारा निर्मित होती हैं? जैसे नदियों द्वारा हो गई, वायु के द्वारा हो गई, हिमनद हिमानी के द्वारा हो गई, भूमिगत जल ग्राउंड वाटर से भी तो बनती है ना बहुत सारी स्थलाकृतियाँ, या फिर सागरीय जल के द्वारा, सी वाटर के द्वारा। अब बताना है यहाँ पर सागरीय जल के द्वारा मतलब सी वाटर के द्वारा, सी वाटर के द्वारा इनमें से कौन कौन सी जो है वो स्थलाकृतियाँ निर्मित होती हैं। अवक्षेप मैदान, अवक्षेप मैदान तो कैसे बनते हैं? अवक्षेप मैदान जो होते हैं वो तो ग्लेशियर के द्वारा बनते हैं, हिमानी या हिमनद के द्वारा बनते हैं, तो ये तो होगा नहीं। करिए जल एलिमिनेट इसको, तो एक से आंसर निकल गया इसका, केवल दूसरा और तीसरा हो गया आराम से। तो तटीय कंदराएँ जो होती हैं वो बनती हैं सागरीय जल से, और प्राकृतिक चिमनी निवेशिका ये भी बनती है सागर से, सागर के जल से निर्मित ये स्थलाकृतियाँ हैं। तो तटीय कंदरा हो गई, प्राकृतिक चिमनी निवेशिका हो गई। इसके द्वारा अलावा अगर आपको याद रखना है तो रोधिका, रोधिका जो है, रोधिका वो भी सागरीय जल से ही बनती है स्थलाकृति रोधिका। एक और होती है पुलिन, पुलिन ये भी सागर के जल से ही निर्मित स्थलाकृतियाँ हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? केवल दूसरा और तीसरा।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, इनमें से कौन सी आकृति भूमिगत जल ग्राउंड वाटर के द्वारा निर्मित है? ग्राउंड वाटर के द्वारा निर्मित स्थलाकृति कौन सी होगी इसमें? देखिए मैंने बताया था जलोढ़ पंख, जलोढ़ पंख, जलोढ़ शंकु और बाढ़ का मैदान डेल्टा, ये तो नदियों द्वारा बनते हैं। किसके द्वारा बनते हैं? ये तो नदियों द्वारा बनते हैं। तो पहला तो होगा नहीं, पहला नहीं होगा तो करिए एलिमिनेट, तो ये नहीं हो सकता। अब बरखान टीले, बरखान टीले कैसे बनेंगे? बरखान टीले बनते हैं पवनों के द्वारा, जो वायु उड़ा के लेके जाती है ना रेत, तो ये भी नहीं हो सकता, ये वायु के द्वारा बनते हैं या पवनों के द्वारा बनते हैं। और स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट, स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट भूमिगत जल ग्राउंड वाटर, तो ये दोनों की दोनों जो आकृतियाँ हैं स्थलाकृतियाँ हैं निक्षेपण के द्वारा बनती हैं, स्टेलेक्टाइट और स्टेलेगमाइट। तो इसका आंसर हो जाएगा तीसरा और चौथा, ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इसको। स्टेलेक्टाइट जो आकृति है और स्टेलेगमाइट जो है ये ग्राउंड वाटर भूमिगत जल के द्वारा बनने वाली स्थलाकृतियाँ हैं, निक्षेपण के द्वारा बनती हैं। अगर इनमें ही पूछे अपरदन के द्वारा निक्षेपण के द्वारा, तो आप बताओगे निक्षेपण के द्वारा। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी पवनों या वायु या विंड के द्वारा निर्मित स्थलाकृतियाँ हैं? तो अभी तो बताया था बालू का स्तूप हो जाएगा, बालू का स्तूप हो जाएगा और बरखान टीले हो जाएगा। प्लाया भी बनता है, प्लाया, प्लाया भी बनता है, लोयस भी बनता है, छत्रक शिला जियोजेन ये भी बनता है, छत्रक शिला जियोजेन भी बनता है। अब बात की जाए कि इनमें कौन सी अपरदन के द्वारा, कौन सी निक्षेपण के द्वारा, तो ये जो छत्रक शिला जियोजेन है ये अपरदन के द्वारा बनती है, बालिक, बाकी बालिका स्तूप, प्लाया, लोयस ये सब की सब निक्षेपण के द्वारा बनती हैं। किसके निक्षेपण से? वायु द्वारा निक्षेपित। तो इसका आंसर हो जाएगा वन टू थ्री, केवल वन टू थ्री, सॉरी सारा का सारा पूछा है ना अपरदन और वो थोड़ी पूछा है इसमें, तो सभी हो जाएगा इसका answer one two four. One two three और फोर चारों की चारों जो हैं वो विंड या पवनों के द्वारा बनने वाली स्थलाकृतियाँ हैं, और जो छत्रक शिला जियोजेन है या अपरदन के द्वारा, और बाकी ये जो तीन है ये बनती हैं किसके द्वारा? निक्षेपण के द्वारा। तो डी हो जाएगा इसका आंसर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, पृथ्वी की सतह पर वे प्राकृतिक क्षेत्र अथवा दरार जिनके माध्यम से पृथ्वी के आंतरिक भागों से गर्म तरल पदार्थ, क्या बोलते हैं इसको, मैग्मा और राख, गैस, जलवाष्प, शैलखंड इत्यादि बाहर निकलते हैं, इन्हें डैश कहा जाता है। देखिए भूकंप तो होगा नहीं यहाँ पर, ना ही सुनामी होगा। तो ये सब चीज़ें पता है क्या कहलाती हैं? ये ज्वालामुखी कहलाती हैं। ये सब चीज़ों के अंदर ज्वालामुखी। अगर यहाँ ये चीज़ नहीं लिखी होती ना, गैस, राख, वाष्प, तो इसको लावा बोल देते, क्योंकि नीचे तो मैग्मा है, बाहर निकलता है तो क्या होता है, वो लावा होता है, लावा होता है, और लावा से क्या निकलती हैं, गैस, राख, जलवाष्प, ये सारी चीज़ें निकलती है ना लावा में। तो यहाँ जो सही होगा वो होगा ज्वालामुखी, इसको बोलेंगे। ये ऐसे निकला ना बाहर तो क्या फट गया, ये इकट्ठा हो जाएगा बाहर जाकर, अंदर गर्म है बाहर आ गया, ऊपर ठंडा है हवा चल रही है, तो सब ये कड़ा हो जाएगा, टीले के रूप में बन जाएगा। इसको क्या बोलेंगे, इसको ज्वालामुखी कहा जाता है। ज्वालामुखी की डेफिनेशन है पूरी की पूरी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है, ज्वालामुखी क्षेत्र को क्या कहा जाता है? सियाल तो पृथ्वी की ऊपर की जो परत है उसको कहा जाता है, मेंटल मध्य परत को मिडिल को कहा जाता है, ये अपर लेयर हो गई, ये मिडिल लेयर हो गई, निफे कोर को कहा जाता है जो सबसे केंद्र की होती है, तो इसको क्रेटर हो जाएगा यहाँ पर, ज्वालामुखी क्षेत्र को क्रेटर कहा जाता है।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, इनमें से कौन सी, कौन सक्रिय ज्वालामुखी एक्टिव वॉल्केनो के उदाहरण है? सक्रिय ज्वालामुखी के उदाहरण इसमें माउंट एटेना है और स्ट्राम्बोली है। तो बी और सी दोनों हैं इसका आंसर। विसूवियस नहीं है, क्योंकि विसूवियस जो है एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है, प्रसुप्त या सुप्त ज्वालामुखी है। विसूवियस कहाँ पर है? इटली में। और एटना कहाँ पर है? एटना भी इटली में है। और स्ट्राम्बोली कहाँ पर है? स्ट्राम्बोली भी इटली में है। ये एटना जो है ये सिसिली इटली में है और स्ट्राम्बोली जो है ये लिपारी इटली में है, लिपारी इटली में। चलिए अगला प्रश्न है, वो तीनों के तीनों इटली में। सत्रहवां प्रश्न है, इनमें से कौन कौन मृत ज्वालामुखी डेड वोल्केनो के उदाहरण है? देखिए जो किलिमंजारो है, किलिमंजारो वो तो प्रसुप्त है, सॉरी किलिमंजारो जो है ये मृत है, सही है यहाँ पर पहला मृत है। फ्यूजियामा जो है वो सुस्त है, सुस्त या प्रसुप्त इसको बोलते हैं। तीन प्रकार के वोल्केनो होते हैं ना, तीन प्रकार के ज्वालामुखी, सक्रिय ज्वालामुखी, प्रसुप्त ज्वालामुखी और मृत ज्वालामुखी। सक्रिय ज्वालामुखी मतलब जो हर समय फटता रहता है, उसमें से लावा निकलता रहता है। और प्रसुप्त मतलब जो कभी कभी फटता है, कई साल, दो साल, तीन साल, दस साल। और मृत जो मतलब डेड है, कभी फटा था किसी ज़माने में और तब से मृत ही बना हुआ है वो। तो चिम्बाराजो, चिम्बाराजो जो है यहाँ पर, चिम्बाराजो, चिम्बाराजो भी मृत है यहाँ पर और किलिमंजारो भी मृत है यहाँ पर। तो चिम्बाजारो भी, चिम्बाराजो भी मृत है, किलिमंजारो भी मृत है, तो इसका आंसर हो जाएगा पहला और सी, एक और सी दोनों। अठारहवां प्रश्न है, किस ज्वालामुखी को भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है? ये इंपॉर्टेंट है प्रश्न। तो भूमध्य सागर का जो प्रकाश स्तंभ है वो स्ट्राम्बोली को कहा जाता है। स्ट्राम्बोली कहाँ पर है? इटली में। स्ट्राम्बोली कहाँ पर है? इटली में, याद रखना। माउंट रेनियर भी एक, माउंट रेनियर कहाँ पर है? Philippines. Mount Rainier, sorry Mount Rainier है यूएसए में। कहाँ पर है माउंट रेनियर? यूएसए में। माउंट एटना भी इटली में है, माउंट एटला भी, माउंट एटना भी इटली में है और कोटोपैक्सी इक्वाडोर में है। कोटोपैक्सी कहाँ पर है? इक्वाडोर में। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, इनमें से किसे रिंग ऑफ द फायर कहा जाता है? रिंग ऑफ द फायर कहा जाता है। देखिए विश्व का लगभग दो तिहाई सक्रिय ज्वालामुखी परी प्रशांत महासागरीय पेटी में पाया जाता है, अतः इस क्षेत्र को अग्नि वलय या fire ring of the Pacific भी कहा जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा परी प्रशांत महासागरीय पेटी को। किसको? परी प्रशांत महासागरीय पेटी को। अंतिम प्रश्न है, संसार के प्रमुख ज्वालामुखी एवं उनकी स्थिति के अनुसार कौन सा से कथन सुमेलित हैं? कटमई, कटमई ज्वालामुखी कहाँ पर स्थित है? कटमई अलास्का यूएसए में, करेक्ट है। कोह सुल्तान ये कहाँ पर है? कोह सुल्तान ईरान में। मोना लोआ हवाई द्वीप यूएसए, करेक्ट है। सभी के सभी जो हैं सही सुमेलित हैं और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है सारे के सारे। तो ये कुछ देखिए नाम है विश्व के प्रमुख ज्वालामुखी के, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, पता होना चाहिए कौन किस देश में स्थित है। माउंट कोटोपैक्सी बहुत पूछते हैं, इक्वाडोर में स्थित है। मोना लोआ सबका फेवरेट, हवाई द्वीप यूएसए में स्थित है। माउंट एटना सिसिली इटली में स्थित है। स्ट्राम्बोली सक्रिय ज्वालामुखी है, लिपारी इटली में स्थित है। क्राकाटोआ इंडोनेशिया में स्थित है। फ्यूजियामा प्रसुप्त ज्वालामुखी है, जापान में स्थित है। कोह सुल्तान ईरान में स्थित है। किलिमंजारो, किलिमंजारो एक मृत ज्वालामुखी है, कहाँ पर है? तंजानिया। तंजानिया कहाँ पर है? अफ्रीका में। विसूवियस, विसूवियस, विसूवियस एक प्रसुप्त ज्वालामुखी है, इटली में स्थित है। कटमई, कटमई यूएसए में स्थित है, अलास्का में। माउंट रेनियर अमेरिका में स्थित है और माउंट ताल जो है वो फिलीपींस में स्थित है। ये कुछ इंपॉर्टेंट है।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह हैं ये पूरे के पूरे, बारह ज्वालामुखी हैं और यही रिपीट होते रहते हैं बार बार। और एग्जामिनर के फेवरेट सबसे ज़्यादा हैं Cotopaxi, Mauna Loa, Mount Etna, Stromboli, Fujiyama, Kilimanjaro, Vesuvius को बहुत पूछते हैं। अब बचा कटमई, माउंट रेनियर, माउंट ताल और कोह सुल्तान। तो चूँकि जो बहुत बार पूछे हैं वो शायद ना पूछे जाएं और जो नहीं पूछे हैं वो पूछे जाएं, तो उनको भी देख लेना। कटमई यूएसए में है, माउंट रेनियर अमेरिका में मतलब यूएसए में, और माउंट ताल जो है वो फिलीपींस में है।